मदालसा एक पौराणिक चरित्र है जो ऋतुध्वज की पटरानी थी और विश्ववसु गंधर्वराज की पुत्री थी। ऋतुजित नाम का एक राजा था। उसके यज्ञों में सोमपान करके इंद्र उस पर विशेष प्रसन्न हो गए। शत्रुजीत को एक तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसका नाम ऋतुध्वज था। उस राजकुमार के विभिन्न वर्णों से संबंधित अनेक मित्र थे। सभी इकट्ठे खेलते थे। मित्रों के अश्वतर नागराज के दो पुत्र भी थे, जो प्रतिदिन मनोविनोद, क्रीड़ा इत्यादि के निमित्त ऋतुध्वज के पास भूतल पर आते थे। राजकुमार के बिना रसातल में वे रात भर अत्यंत व्याकुल रहते। एक दिन नागराज ने उनसे पूछा कि वे दिन भर कहाँ रहते हैं। उनके बताने पर उनकी प्रगाढ़ मित्रता मित्रता से अवगत होकर नागराज ने फिर पूछा कि उनके मित्र के लिए वे क्या कर सकते हैं। दोनों पुत्रों ने कहा, ऋतुध्वज अत्यंत संपन्न है, किंतु उसका एक असाध्य कार्य अटका हुआ है। एक बार राजा शत्रुजीत के पास गालव मुनि आए। उन्होंने राजा से कहा था कि एक दैत्य उनकी तपस्या में विघ्न प्रस्तुत करता है। उसको मारने के साधन स्वरूप यह कुवलय नामक घोड़ा आकाश के नीचे उतरा और आकाशवाणी हुई, राजा शत्रुजीत का पुत्र ऋतुध्वज घोड़े पर जाकर दैत्य को मारेगा। यह घोड़ा बिना थके आकाश, जल, पृथ्वी पर समान गति से चल सकता है। राजा ने हमारे मित्र ऋतुध्वज को गालव के साथ कर दिया। ऋतुध्वज उस घोड़े पर चढ़कर राक्षस का पीछा करने लगे। राक्षस सुअर के रूप में था। राजकुमार के वाणों से बिंद कर वह कभी झाड़ी के पीछे छुप जाता, कभी गड्ढे में कूद जाता। ऐसे ही वह एक गड्ढे में कूदा तो उसके पीछे पीछे घोड़े सहित राजकुमार भी वहीं कूद गया। वहाँ सुअर तो दिखाई नहीं दिया, किंतु एक सुनसान नगर दिखाई पड़ा। एक सुंदरी व्यस्तता से तेजी से तेजी चल रही थी। राजकुमार उसके पीछे चल पड़े। उसका पीछा करते हुए राज, राजा एक अनुपम सुंदर महल में पहुँचे। वहाँ सोने के पलंग पर एक राजकुमारी बैठी थी। जिस सुंदरी को उसने पहले देखा था, वह उसकी दासी कुंडला थी। राजकुमारी का नाम मदालसा था। कुंडला ने बताया, मदालसा प्रसिद्ध गंधर्वराज विश्ववसु की कन्या है। ब्रजकेनु दानव का पुत्र पताल केतु उसे हर कर यहाँ ले आया है। मदालसा के दुखी होने पर कामधेनु ने प्रकट होकर आश्वासन दिया था कि रा, जो राजकुमार उस दैत्य को अपने बाणों से बीन देगा, उसी से इसका विवाह होगा। ऋतुध्वज ने उस दानव को बींदा है। यह जानकर कुंडला ने अपने कुलगुरु का आह्वान किया। कुलगुरु तंबरू ने प्रकट होकर उन दोनों का विवाह संस्कार कराया।
मदालसा की दासी कुंडला तपस्या के लिए चली गई तथा राजकुमार मदालसा को लेकर चला तो दैत्यों ने उस पर आक्रमण कर दिया। पताल केतु सहित सबको नष्ट करके वह अपने पिता के पास पहुँचा। निर्विघ्न रूप से समस्त पृथ्वी पर घोड़े से घूमने के कारण वह कुवलयाश्व तथा घोड़ा कुवलय नाम से प्रसिद्ध हुआ। पिता की आज्ञा से वह प्रतिदिन प्रातःकाल उसी घोड़े पर बैठकर ब्राह्मणों की रक्षा के लिए निकल जाया करता था। एक दिन वह इसी संदर्भ में एक आश्रम के निकट पहुँचा। वहाँ पाताल केतु का भाई ताल केतु ब्रह्म ब्राह्मण वेश में रह रहा था। भाई के द्वेष को स्मरण करके उसने यज्ञ में स्वर्ण अर्पण के निमित्त राजकुमार से उसका स्वर्ण हार मांग लिया। तदनंतर उसे अपने लौटने तक आश्रम की रक्षा का भार सौंपकर उसने जल में डुबकी लगाई। जल के भीतर से ही वह राजकुमार के नगर में पहुँच गया। वहाँ उसने दैत्यों से युद्ध और राजकुमार की मृत्यु के झूठी खबर की पुष्टि हार दिखाकर की। ब्राह्मणों ने उनका अग्नि संस्कार कर दिया। मदालसा ने भी अपने प्राण त्याग दिए। तालकेतु पुनः जल से निकलकर राजकुमार के पास पहुँचा और धन्यवाद देकर राजकुमार को विदा किया। घर आने पर ऋतुध्वज को समस्त समाचार पता चला। मदालसा के चिर विरह से आतप्त हो, होकर शोकाकुल हो गए। वह हम लोगों के साथ थोड़ा मन बहला लेता है। पुत्रों की बात सुनकर उनके मित्र का हित करने की इच्छा से नागराज ने तपस्या से सरस्वती को प्रसन्न कर अपने तथा अपने भाई कंबल के लिए संगीत शास्त्र की निपुणता का वर प्राप्त किया। तदंतर शिव को तपस्या से प्रसन्न करके अपने फन से मदालसा को पुनर्जन्म दे दिया। अश्वत्तर के मध्य फन से मदालसा का जन्म हुआ। नागराज ने उसे गुप्त रूप से अपने रनिवास में छुपा कर रख दिया। तदंतर अपने दोनों पुत्रों से ऋतुध्वज को आमंत्रित करवाया। ऋतुध्वज ने देखा कि दोनों ब्राह्मण वेशी मित्रों ने पाताल लोक पहुंचकर अपना छद्मवेश त्याग दिया। उनका नाग रूप तथा नागलोक का आकर्षक रूप देखकर वह अत्यंत चकित हुआ। आतिथ्योपरांत नागराज से उसका मनवांछित वस्तु मांगने के लिए कहा। ऋतुध्वज मौन रहा। नागराज ने मदालसा उसे समर्पित कर दी। उसने अत्यंत आभार तथा प्रसन्नता के साथ अश्वतर को प्रणाम किया तथा अपने घोड़े कुवलय का आह्वान कर वह मदालसा सहित अपने माता पिता के पास पहुँचा। पिता की मृत्यु के उपरांत उसका राज्याभिषेक हुआ। मदालसा से उसे चार पुत्र प्राप्त हुए। पहले तीन पुत्रों के नाम क्रमशः विक्रांत, सुबाहु, अरिमर्दन रखा गया। मदालसा प्रत्येक बालक के नामकरण पर हंसती थी। राजा ने कारण पूछा तो वह बोली, नामा रूप गुण बालक में होने आवश्यक नहीं है, नाम तो मात्र चिन्ह है। आत्मा का नाम भला कैसे रखा जा सकता है? मृत्यु के पश्चात मिले पुनर्जीवन ने मदालसा को मानव जीवन की नश्वरता और जीवन के सार तत्व का ज्ञान करा दिया था। अब वह पहले वाली मदालसा नहीं रही थी, लेकिन उसने अपने व्यवहार से इस बात को प्रकट नहीं होने दिया। पति से वचन लिया कि होने वाली साली संतानों का लालन पालन का दायित्व उसके ऊपर होगा और उसमें पति कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। मदालसा गर्भवती हुई तो अपने गर्भस्थ शिशु को संस्कारित करने लगी। उसे भी वह ज्ञान देने लगी जिस ज्ञान से वह स्वयं परिपूर्ण थी। वह अपने गर्भस्थ शिशु को लोरी सुनाते हुए कहती, ए मेरे बेटे, तू शुद्ध है, बुद्ध है, संसार की माया से निर्लिप्त है। एक के बाद एक तीन पुत्र हुए। पिता क्षत्रिय थे। उनकी मान्यता थी कि पुत्रों का नाम भी क्षत्रिय गुणों के अनुरूप हो, इसलिए इस आधार पर अपने पुत्रों का नाम रखा विक्रांत, सुबाहु, शत्रुमर्दन। उसके सारे पुत्र मदालसा से संस्कारित थे। मदालसा ने उन्हें माया से निर्लिप्त निवृत्ति मार्ग का साधक बनाया था, इसलिए सबने राजमहल त्यागते हुए संन्यास ले लिया। पिता बड़े दुखी हुए कि ऐसा हुआ तो कैसे चलेगा। मदालसा फिर से गर्भवती हुई तो पति ने अनुरोध किया कि हमारी सभी संतानें निवृत्ति मार्ग की पथिक बन गई तो ये विराट राजपाट को कौन संभालेगा, इसलिए कम से कम इस पुत्र को तो राजकाज की शिक्षा दो। मदालसा ने पति की आज्ञा मान ली। जब चौथा पुत्र पैदा हुआ तो उसने अपने पहले तीनों पुत्रों की तरह उसका नाम भी क्षत्रिय सूचक रखना चाहते थे, जिस पर मदालसा हंस पड़ी और कहा, आपने पहले तीन पुत्रों के नाम भी ऐसे ही रखे थे, उससे क्या अंतर पड़ा? फिर इसका क्षत्रियोचित नाम रखकर भी क्या हासिल होगा? राजा ऋतुध्वज ने कहा, फिर तुम ही इसका नाम रखो। मदालसा ने चौथे पुत्र का नाम अलर्क नाम दिया और उसे राजधर्म और क्षत्रिय धर्म की शिक्षा दी। अलर्क दिव्य माँ से संस्कारित थे, इसलिए उनकी गिनती सर्वगुण संपन्न राजाओं में होती है। उन्हें राजकाज की शिक्षा के साथ माँ ने न्याय, करुणा, दान इन सब की भी शिक्षा दी। वाल्मीकि रामायण में आख्यान मिलता है, एक नेत्रहीन ब्राह्मण अलर्क के पास आया और अलर्क ने उसे अपने दोनों नेत्र दान कर दिए। इस तरह अलर्क विश्व के पहले नेत्रदानी हैं। इस अद्भुत त्याग की शिक्षा अलर्क को माँ मदालसा के संस्कारों से ही मिली थी। बालक क्षत्रिय कुल में जन्मा हो तो ब्रह्मज्ञानी की जगह रण कौशल से युक्त होगा। नाम शीरो शूरवीरों जैसे होंगे तो उसी के अनुरूप आचरण करेगा। इन सब स्थापित मान्यताओं को मदालसा ने एक साथ ध्वस्त करते हुए दिखा दिया कि माँ अगर चाहे तो अपने बालक को शूरवीर और शत्रुंजय बना दे और अगर चाहे तो वह धीर गंभीर महात्मा, ब्रह्मज्ञानी और तपस्वी बना दे। अपने पुत्रों को एक साथ साधक और शासक दोनों गुणों से युक्त करने का दुर्लभ काम केवल माँ का संस्कार कर सकता है, जो अलर्क में माँ मदालसा ने भरे थे। मदालसा का यह गीत बहुत प्रचलित है।
सिद्धोसि बुद्धोसि निरंजनोसि संसार माया परिवर्जितोऽसि शरीर भिन्न त्यज सर्वचेष्टां मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। मदालसा अपने पुत्र कुंद कुंद को लोरी सुनाते हुए कहती है कि हे पुत्र, तुम सिद्ध हो, तुम बुद्ध हो, केवल ज्ञानमय हो, निरंजन अर्थात सर्व कम कर्म कल से रहित हो, संसार की मोह माया से रहित हो, इस शरीर से सर्वथा भिन्न हो, अतः सभी चेष्टाओं का परित्याग करो। हे पुत्र, मदालसा के वाक्य को सेवन कर, अर्थात हे में धारण कर। यहाँ पर कुंद कुंद की माँ अपने पुत्र को जन्म से ही लोरी सुनाकर उसे शुद्धात्म द्रव्य का स्मरण कराती है। अतः यह कथन शुद्ध निश्चय नय की अपेक्षा है जो उपादेय है। ज्ञाता असि दृष्टा असि परमात्म रूपी अखंड रूपो असि जितेंद्रियस्त्वं त्यजमान मुद्रां मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। हे पुत्र, तुम ज्ञाता हो, तुम दृष्टा हो, जो रूप परमात्मा का है तुम भी उसी का हो, अखंड हो, गुणों के आले हो, अर्थात अनंत गुणों से युक्त हो, तुम जितेंद्रिय हो, अतः तुम मान मुद्रा को छोड़ो। मानव पर्याय की प्राप्ति के समय सर्वप्रथम मान कषाय ही उदय में आती है। उस कषाय से युक्त मुद्रा के त्याग के लिए माँ ने उपदेश दिया है। हे पुत्र, मदालसा के इन वाक्यों को हृदय में धारण करो। शांतो असि दांतो असि विनाशहीना सिद्धस्वरूपो असि कलंक मुक्तः ज्योति स्वरूपो असि विमुच्य माया मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। माँ मदालसा अपने पुत्र कुंदकुंद को उसके स्वरूप का बोध कराती हुई उपदेश करती है कि हे पुत्र, तुम शांत हो, अर्थात राग द्वेष से रहित हो, तुम इंद्रियों का दमन करने वाले हो, आत्मस्वरूपी होने के कारण अविनाशी हो, सिद्ध स्वरूपी हो, कर्म रूपी कलंक से रहित हो, अखंड केवल ज्ञान रूपी ज्योति स्वरूप हो। अतः हे पुत्र, तुम माया को छोड़ो, मदालसा के इन वाक्यों को हृदय में धारण करो। एको असि मुक्तो असि चिदात्मको असि चिद्रूपभावो असि चिरंतनो असि अलक्ष्य भावो जही देह मोहम मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। माँ मदालसा लोरी गाती हुई अपने पुत्र कुनकुन को कहती है, हे पुत्र, तुम एक हो, संसारिक बंधनों से स्वभावतः मुक्त हो, चैतन्य स्वरूपी हो, चैतन्य स्वभावी आत्मा के स्वभाव रूप हो, अनादि अनंत हो, अलक्ष्य भाव रूप हो। अतः हे पुत्र, शरीर के साथ मोह परिणाम को छोड़ो। हे पुत्र, मदालसा के इन वाक्यों को हृदय में धारण करो। निष्काम धामासी विकर्म रूपा रत्नत्रयात्मसि परम पवित्रम वेतासि चेतोअसि विमुंच कामम मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। जहाँ कोई कामनाएँ नहीं है, ऐसे मोक्ष रूपी धाम के निवासी हो। द्रव्य कर्म, तजन्य, भाव कर्म एवं नो कर्म आदि संपूर्ण कर्म कांड से रहित हो। रत्न त्रय में आत्मा हो, शक्ति की अपेक्षा केवल ज्ञानमय हो, चेतन हो। अतः हे पुत्र, संसारिक इच्छाओं एवं इंद्रिय सुख को को छोड़ो, मदालसा के इन वाक्यों को हृदय में धारण करो। प्रमाद मुक्तो असि, सुनिर्मलो असि, अनंत बोधादि चतुष्टो असि, ब्रह्मासि रक्ष स्वचिदात्म रूपम मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। अपने पुत्र को शुद्ध आत्मा के प्रति इंगित करती हुई कुनकुन की माँ मदालसा लोरी के रूप में फिर कहती है, तुम प्रमाद रहित हो क्योंकि प्रमाद कषाय जन्य है। सुनिर्मल अर्थात अष्टकर्मों से रहित सहज बुद्ध हो। चार घातिया कर्मों के अभाव में होने वाले अनंत ज्ञान दर्शन सुख वीर्य रूप चतुष्टों से युक्त हो, तुम ब्रह्म तथा शुद्ध आत्मा हो। अतः हे पुत्र, अपने चैतन्य स्वाभावी शुद्ध स्वरूप की रक्षा करो। माँ मदालसा की इन वाक्यों को अपने हृदय में धारण करो। कैवल्य भावो असे निर्वृत्त योगी निरामयी ज्ञात समस्त तत्वम परात्मवेत्ति स्मर चित्त स्वरूप मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र, तुम कैवल्य भाव रूप हो, योगों से रहित हो, जन्म मरण जरा आदि रोगों से रहित होने के कारण निरामय हो, समत, समस्त तत्वों के ज्ञाता हो, सर्वश्रेष्ठ निजात्म तत्व में विचरण करने वाले हो। हे पुत्र, अपने चैतन्य स्वरूपी आत्मा का स्मरण करो। हे पुत्र, माँ मदालसा के इन वाक्यों को सदैव अपने हृदय में धारण करो। चैतन्य रूपो असि विमुक्त भावो भावा विकर्मो असि समग्र वेदी ध्याय प्रकामम परमात्म रूपम मदालसा वाक्यम उपास्व पुत्र। माँ मदालसा झूले में झूलते हुए पुत्र कुनकुन को शुद्धात्म स्वरूप की घुट्टी पिलाती हुई लोरी कहती है, हे पुत्र, तुम चैतन्य स्वरूप हो, सभी विभाव भावों से पूर्णतया मुक्त हो, सभी कर्मों से रहित हो, संपूर्ण लोकालोक की ज्ञाता हो, परमो उत्कृष्ट एक अखंड ज्ञान दर्शन में सहज शुद्ध स्वरूप जो परमात्मा का स्वरूप है, वह तुम स्वयं हो। अतः अपने परमात्मा स्वरूप का ध्यान करो। हे पुत्र, मदालसा के इन वाक्यों को अपने हृदय में धारण करो। इत्यष्टकर्या पुरतस्तनुजं विबोधनार्थ नर नारी पूज्यम भीता भवभोग भावात् स्वैकैस्तस्त तदासौ सुगतिं प्रपेदे। इन आठ श्लोकों के द्वारा माँ मदालसा ने अपने पुत्र कुंदकुंद को सुदो सुबोध प्राप्ति के लिए उपदेश दिया, जिससे वह संसारिक भोगों से भयभीत होकर समस्त नर नारियों से पूज्य श्रमण दीक्षा धारण कर सदगति को प्राप्त हो। इति अष्टकम पाप परांड मुखो यो मदालसाया भणति प्रमोदात्। सत सत सद्गतिं श्री शुभ चंद्रमासी संप्राप्य निर्वाण गतिम प्रपेदे। इस प्रकार जो भव्य जीव मदालसा द्वारा रचित इन आठ श्लोक में स्रोतों को पाप से परांगमुख होकर वह हर्षक हर्षपूर्वक पढ़ता है, वह श्री शुभ चंद्र रूप सदगति को प्राप्त होकर क्रमशः मोक्ष को प्राप्त करता है।